Hello friends, reasoning and computer class में आपका स्वागत है। सो दोस्तों, काफ़ी स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस और कमेंट आ रहे थे कि रिफ़ंड कैसे आएगा, कितना रिफ़ंड आएगा और उसका क्या प्रोसेस है, वो कब तक रिफ़ंड आएगा। क्योंकि बच्चों ने क्या किया, स्टेट कोटा राउंड टू में पार्टिसिपेट किया, वन में किया, उसके बाद दोस्तों मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट किया। अब बच्चों की फ़ीस अटकी हुई है, तो जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हो पाया है या जिन बच्चों ने राउंड टू में पार्टिसिपेट ना करके सीधा कि अपने स्टेट के कॉलेज ले लिए है, उनके लिए रिफ़ंड का प्रोसेस के लिए मैंने वीडियो बनाया। मैं सभी बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखना, क्योंकि मैं आपको सारे क्वेश्चंस का जवाब दूंगा कि आपका रिफ़ंड कब आएगा, कैसे आएगा, क्या प्रोसेस है। और ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल एक्यूरेट वीडियो होगी, इसमें आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी आपका कोई क्वेश्चन होता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में डालिए, मैं आपके क्वेश्चन का रिप्लाई करूँगा। सो फ्रेंड्स, हम एक एक करके सभी क्वेश्चंस पे जाएंगे। जो पहला क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है, in what condition security amount will be fortified. Fortified मतलब होता है कि मिलेगा ही नहीं। सो, ऐसी कौन सी कंडीशन है जिसमें आपको सिक्योरिटी मनी नहीं मिलेगा? सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों ये है। तो इसमें लिखा हुआ है the security money will be fortified in candidate who has been allocate seat in एक second round of and mop up round for D G H S and does not join the respective institution during the second round और मॉपअप राउंड। सिंपल सा वर्ड में है, अगर आपने सेकंड राउंड में आपको अलॉटमेंट हुआ कॉलेज का और आपने ज्वाइन नहीं किया, या आपको आपने मॉपअप राउंड में भी पार्टिसिपेट किया और आपने कॉलेज ज्वाइन नहीं किया, उन दोनों केस में आपको सिक्योरिटी मनी नहीं मिलेगी। तो जो भी बच्चों का पहला क्वेश्चन मैंने यहाँ पे रिजॉल्व कर दिया कि पहला डाउट क्या था कि सिक्योरिटी मनी आपकी तभी मिलेगी जब आपको सीट अलॉटमेंट नहीं हुआ। अगर आपको सेकंड राउंड में सीट मिल गई तो भी नहीं मिलेगा, आपको मॉपअप राउंड में आपने पार्टिसिपेट किया, आपको सीट मिल गई तो भी नहीं मिलेगा, लेकिन आपको सीट नहीं मिली तो आपका पैसा मिल जाएगा। Also the security amount will be fortified in case of candidate given wrong information at the time of registration on the basis of seat may be allotted and later cancel the admission authority at the same time of reporting. इसमें काफ़ी इसमें बोला है कि भाई अपनी रॉन्ग इन्फॉर्मेशन दोगे तो उस केस में होगा, वो बहुत कम बच्चे इसमें आते हैं। अगला दोस्तों क्वेश्चन है बच्चों का, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि when and where this security money will be refunded, मतलब कब और कहाँ पे आएगी। तो सिंपल से वर्ड्स में मैं आपको बता देता हूँ। इसमें लिखा हुआ है कि security amount will be refunded only after 15 days from the date of publication of the refund detail by MCC। तो होगा क्या दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ, जब ये काउंसलिंग का दौर ख़त्म हो जाएगा तो MCC की ऑफिशियल वेबसाइट पे एक नोटिस आएगा। वो नोटिस आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, जैसे वो नोटिस आएगा मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा कि ये नोटिस आ गया है। उसके बाद दोस्तों जब वो नोटिस आएगा उसके पंद्रह दिन के अंदर आपका रिफंड आएगा। तो अभी तक आज की डेट तक जब मैं वीडियो पब्लिश कर रहा हूँ, आज हो गई सत्रह दिसंबर, सत्रह दिसंबर तक तो ये नोटिस आया नहीं है। तो अभी क्या होगा कि मॉपअप राउंड के बाद कुछ स्ट्रे वैकेंसीज होंगी, उसके बाद ये नोटिस आने वाला है। तो उसके जब नोटिस आएगा उसके पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपका फीस रिफंड होगा। उसका भी प्रोसेस क्या होगा मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि सबसे पहले जब नोटिस आएगा, उससे नोटिस आने के बाद पंद्रह दिन का टाइम दिया जाएगा, उसमें पंद्रह दिन के टाइम में बच्चों के पैसे आ जाएंगे। और उसके साथ साथ एक दूसरा भी नोटिस MCC की वेबसाइट पे आएगा जिसमें ये बताया जाएगा कि इन इन बच्चों का रिफ़ंड में एलिजिबिलिटी है, मतलब ये बच्चे रिफ़ंड के लिए एलिजिबल है। और पैसा कहाँ आएगा, तो पैसा कहाँ आएगा, तो आपके जिस अकाउंट से पैसे कटे हैं उससे आएंगे। अगर आपने डेबिट कार्ड से पेमेंट किए तो आपके डेबिट कार्ड वाले अकाउंट में ही आएंगे, क्योंकि डेबिट कार्ड एक खाते सेविंग का अकाउंट से होता है रिलेटेड। आपने अगर ऑनलाइन ट्रांजेक्शन किया है तो आपके ऑनलाइन ट्रांजेक्शन में से जिस अकाउंट से पैसे कटे हैं उसी से आए। अब बच्चों के क्वेश्चन ये होते हैं कि मेरा अकाउंट किसी और रिलेटिव का है, क्या मैं किसी दूसरे अकाउंट में रिफंड ले सकता हूँ? नहीं, आपके जिस अकाउंट से पैसे कटे हैं आपके उसी अकाउंट में रिफंड आएगा। जिस डेबिट कार्ड में आपके पैसे कटे हैं उसी डेबिट कार्ड में पैसे वापस आएंगे। और कब आएंगे, MCC एक नोटिस देगा ऑफिशियल, उसके पंद्रह दिन के अंदर अंदर आएंगे। तो उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन बच्चों का है कि if the security deposit is remitted through unrelated and bank account can the candidate request for the refund in the different account. वही कि जैसे आपने पेमेंट किसी और से की और आप चाह रहे हो कि नहीं मेरा रिफंड इस अकाउंट में ना के इसमें आए, नहीं, जिसमें आपने पेमेंट की उसी से आपका रिफंड आएगा। ये मैंने आपको सॉल्व कर दिया। सो दोस्तों अगला क्वेश्चन क्या है कि what happens if candidate by mistake makes more than one payment for the same roll number. अगर कुछ क्या प्रॉब्लम होती है बच्चों की कि एक रोल नंबर के लिए दो बार पेमेंट कर दिया, तो उसमें बोला है candidate can approach with the financial custodian after 15 days of closing the registration window and financial जो custodian will refund the excess amount. तो उस केस में क्या होगा कि आपको MCC का जो फाइनेंशियल डिपार्टमेंट है उसे कनेक्ट करना पड़ेगा, तो वो पैसा आपका वापस आ जाएगा। तो उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है, does I have to request for financial custodian refund the security amount and what is the schedule of. अब दूसरा क्या है कि जैसे आप बच्चे ही बोल रहे हैं कि मेरा रिफंड नहीं आया, मेरा रिफंड नहीं आया, तो उसमें बच्चे पूछ रहे हैं कि क्या मुझे सिक्योरिटी डिपॉजिट के लिए कहीं किसी को बताना पड़ेगा, कोई मेल करना पड़ेगा। दोस्तों आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपके लिए सिंपल इन्होंने ये बोलता है कि the medical council committee will publish a list of the candidate who are eligible for the refund for the security amount in the website. तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि MCC का एक नोटिस आएगा, नोटिस के साथ साथ ये भी आएगा कि कौन-कौन बच्चे रिफंड के लिए एलिजिबल है। उस लिस्ट में अगर आपका नाम है तो ये आपका रिफंड आएगा और वो रिफंड आपका पंद्रह दिन के अंदर आएगा। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है, once all round of counselling are completed. दोस्तों इसको नोट करना, once all round of counselling are completed. तो जब आपकी काउंसलिंग के सारे राउंड कंप्लीट हो जाएंगे, अभी क्या चल रहा है, मॉप अप राउंड आया है, मॉप अप राउंड के बाद सीटें बचती हैं तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड होगा, उसके बाद दोस्तों फाइनली रिफंड का प्रोसेस स्टार्ट होगा। तो अभी आप दस पंद्रह दिन और वेट कीजिए, उससे पहले रिफंड आपका नहीं आ सकता, क्योंकि MCC की कंडीशन है कि सारे राउंड ख़त्म हो जाने चाहिए, उसके बाद आपका रिफंड आएगा। उसके बाद दोस्तों वंस द, उसके बाद जो बोला गया है कि जैसे जैसे आएगा, उसके बाद दोस्तों उन्होंने एक चीज़ और बताई है कि once the financial custodian complete the refund, MCC will publish the refund detail along the refund date, transaction number on the website. तो दोस्तों क्या होगा कि जैसे आपका रिफंड अकाउंट में आ जाएगा उसके बाद भी MCC एक नोटिस और डालेगा जिसके अंदर वो ये बताएगा कि इस बच्चे का रिफंड इस ट्रांजैक्शन नंबर देगा कि किस ट्रांजैक्शन नंबर में वो रिफंड हुआ है, ताकि बच्चों को ये पता चले कि हाँ मेरा रिफंड आ गया। कई बार क्या होता है कि हम किसी से पैसे लेके रिफंड करवाते हैं और सामने वाला बोले कि भाई मेरे पास पैसे आए या नहीं आए, उसके लिए क्या करता है MCC ट्रांजैक्शन नंबर भी पब्लिश करेगा। तो अगर आप अपने रिफंड का वेट कर रहे हैं तो अभी आप रुक जाओ, MCC के सारे राउंड कंप्लीट होने दो। जैसे राउंड कंप्लीट होंगे नोटिस आएगा, वो नोटिस मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से बताऊँगा किस बच्चे का आएगा। अभी भी आपका कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है बच्चों का, can candidate initiate refund processing through the charge bank claim through the card issuing bank? नहीं सर, इस, इसके लिए दोस्तों ये आपके लिए एलिजिबल नहीं है। उसके बाद who is the financial custodian. अब बच्चे बार पूछे कि ये फाइनेंशियल कस्टोडियन क्या होता है, तो उसने बोला है कि H L L life card limited एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग है जो ये MCC का पूरे पैसे का टेक केयर करती है, तो उसको आपको इतनी डिटेल की ज़रूरत है नहीं। तो उसमें लिखा है कि अगर आपको जैसे आपका कोई प्रॉब्लम हो गई कि आपके पैसे नहीं आए रिफंड के टाइम, तो आपको करना क्या होगा। तो उसके केस में आपको करना क्या होगा, ये मेल आईडी है दोस्तों, फाइनेंशियल MCC दो हज़ार उन्नीस at the rate life care H L L dot com, इस पर आपको मेल करना होगा। तो दोस्तों इसमें आपको मेल करना होगा। तो आगे कब हो, कब यूज़ करना है आपको, तो उसके बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म नंबर देना होगा, तभी वो रिप्लाई करेंगे। तो आपका अगर कोई क्वेश्चन है तो ये मेल आईडी आपको बता रखी है, financial finance M C C two thousand ninety at the rate life care H L L dot com. तो इस मेल आईडी पे आप रिप्लाई करोगे तो आपको वो आपको आप मेल भेजोगे तो आप अपनी क्वेरीज पूछ सकते हो। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, will medical council committee bear the bank charges incurred by the candidate while registering the counselling? No. ये क्या है कि जैसे आप जब फीस पेमेंट करते हो तो जो बैंक का ट्रांजैक्शन चार्जेस लग गया, अब कई बच्चे बोलेंगे कि क्या मुझे वो ट्रांजैक्शन चार्जेस मिलेंगे? नहीं दोस्तों, आपको ट्रांजैक्शन चार्जेस नहीं मिलेंगे। वो बैंक, जिस बैंक से आपने ट्रांजैक्शन किया उसके पास पैसे गए हैं, वो MCC के पास पैसे नहीं गए हैं। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है, can candidate remit the registration fees on securities from NRI account? ये एनआरआई के लिए डिटेल है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों है कि if candidate does not get payment confirmation from payment gateway then whom he should approach the financial payment. अब क्वेश्चन ये है कि जैसे आपका MCC का नोटिस भी आ गया फिर भी आपको रिफंड नहीं आया पंद्रह दिन के अंदर, तो आपको करना क्या है? तो आपको इस मेल आईडी पे कनेक्ट करना है, financial M C C two thousand nineteen at the rate life care H L L dot com, इस मेल आईडी पे आपको कनेक्ट करना होगा और वो आपको within five day bank days आपको वो रिस्पॉन्ड करेंगे कि they will respond in the five working days में। तो आप जैसे मेल करोगे तो उस हिसाब से आपका रिप्लाई हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन जो है काउंसलिंग से रिलेटेड है, तो मैंने आपको बता दिया है पूरा कि आप अभी तक वेट करो, आपका अभी MCC के सारे राउंड कंप्लीट होंगे, सारे राउंड कंप्लीट होने के बाद एक नोटिस आएगा, उसके बाद आपका फंड आएगा और वो नोटिस आने के पंद्रह दिन में आपका रिफंड आएगा। तो ये महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन मुझे लगा आप सभी बच्चों को बतानी चाहिए, क्योंकि काफ़ी कमेंट्स मुझे इसी चीज़ के आ रहे थे। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो को पसंद आई होगी। और ये जो स्क्रीनशॉट है दोस्तों रिफंड का कि क्या प्रोसेस है, आपको ये डॉक्यूमेंट चाहिए तो मैं अपना Telegram Channel है neet एग्जाम न्यूज, उस पर इसका स्क्रीनशॉट डाल दूंगा, आप इसको कंप्लीट वहाँ पे पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best for your counselling.